Hello everyone, RS Academy Bana YouTube channel में आप सबों का हार्दिक स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में class 12 का इंग्लिश फ्लेमिंगो का first chapter the last lesson को लेकर आया हूं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हम लोग जानेंगे about the author. Alphonse Daudet 1842-1897 was a French novelist and short story writer. यहाँ पर अल्फोंस डॉडे का जीवन अवधि दिया हुआ है। इनका जन्म 1840 में और मृत्यु अठारह सौ संतानवे में हुई थी। और अल्फोंस डॉडे एक French novelist and short story writer थे। The last lesson is set in the days of the Franco Prussian war 1870 to 1871, in which France was defeated by Prussia led by Bismarck. और यह लेसन जो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं 1870-71 की फ्रांस और प्रसिया युद्ध की पृष्ठभूमि में लिखा गया है। और इस युद्ध का नेतृत्वकर्ता बिस्मार्क था और इसके नेतृत्व में प्रसिया के हाथों फ्रांस की हार हुई थी। Prussia then consisted of what now are the nations of Germany, Poland and parts of Australia. यानी तत्कालीन प्रसिया में वर्तमान के जर्मनी, पोलैंड और ऑस्ट्रेलिया के कुछ भाग थे। In this story the French districts of Alsace and Lorraine have passed into Prussian hands. इस कहानी में फ्रांस के दो जिले अल्सेस और लॉरेन प्रसिया के हाथों में जा चुका है। Read the story to find out what effect this had on life at school. कहा जा रहा है कि इस कहानी को पढ़िए और यह पता लगाइए कि इसका स्कूल पर क्या प्रभाव पड़ा। अब हम लोग इसकी कहानी को देखेंगे। I started for school very late that morning. यहाँ कथाकार का कहना है कि मैं उस सुबह काफ़ी देर से स्कूल के लिए निकला था। And was in great dread of a scolding. और मुझे डांट खाने का भी काफ़ी डर था। क्यों डर था? स्पेशली because, डर इसलिए था खासकर, M Hamel had said that he would question us on participles. तो डर इसलिए था क्योंकि एम हैमेल जो क्लास शिक्षक थे वह Participle के ऊपर यानी Participle से प्रश्न पूछने वाले थे। And I did not know the first word about them. और यहाँ पर कथाकार का क्या कहना है कि Participle का फर्स्ट लेटर, पहला अक्षर भी मैं नहीं जानता था।
फॉर ए मोमेंट, एक क्षण के लिए, I thought of running away, एक पल के लिए मैंने भाग जाने के लिए सोचा। And spending the day out of doors, और समय जो है बाहर ही बिताना चाहा। It was so warm so bright, एकदम मौसम गर्म था, सो ब्राइट एकदम चमकीला था। The birds were chirping at the edge of the woods, चिड़िया जो है जंगल के किनारे चहचहा रहे थे। And in the open field back of the sawmill the Prussian soldiers were drilling, और खुले मैदान में आरा मशीन के पीछे प्रशिया के सैनिक युद्ध अभ्यास कर रहे थे। It was all much more tempting than the rule for participles, but I had the strength to resist and hurried off to school. यहाँ पर कथाकार का कहना है कि ये सारे Participle के नियम से कहीं अधिक प्रलोभनकारी थी, परंतु मेरे पास इस प्रलोभन को रोकने की शक्ति थी और मैंने स्कूल के लिए जल्दी से चल दिया। When I passed the town hall, there was a crowd in front of the bulletin board. जब मैं टाउन हॉल से गुजर रहा था तो बुलेटिन बोर्ड के सामने भीड़ था। For the last two years all our bad news had come from there. कहा जा रहा है कि पिछले दो वर्षों से हमारी सारी बुरी खबरें इसी बुलेटिन बोर्ड पर आई थी। जैसे बताया है कि द लॉस्ट बैटल्स, हारे हुए युद्ध, the draft, the orders of the commanding officers. तो यही चीज़ था, the lost battles, the draft और the order of the commanding officers. And I thought, और मैंने सोचा, टू माई सेल्फ मतलब स्वयं से, विदाउट स्टॉपिंग लेकिन बगैर रुके हुए, what can be the matter now, कि अब क्या मामला हो सकता है। देन तब, as I hurried by as fast as I could go, मतलब मैं जितनी तेज़ी से हो सके उतनी तेज़ी से जा रहा था। The blacksmith Watcher who was there with his apprentice reading the bulletin called after me. यहाँ पर कहा जा रहा है कि ब्लैक स्मिथ अर्थात लुहार, जिसका क्या नाम था, वाचर, हु वाज देयर, वह वहाँ खड़ा था, विथ हिज अप्रेंटिस अपने अप्रेंटिस के साथ, रीडिंग द बुलेटिन और बुलेटिन को पढ़ रहा था, कॉल्ड आफ्टर मी उसने मुझे पुकारा। Don't go fast bub, you will get to your school in plenty of time.
उसने मुझसे कहा, इतना तेज मत भागो बब, बब मतलब बच्चे, तुम स्कूल काफ़ी जल्दी पहुँच जाओगे। आई थॉट, मैंने सोचा, he was making fun of me. मैंने क्या सोचा? मैंने सोचा वह मेरा मजाक उड़ा रहा था। And reached M Hamel's little garden all out of breath. और मैं हाँफता हुआ एम हैमेल के छोटे बगीचे तक पहुँच गया। यूजुअली, प्रायः, व्हेन स्कूल बिगेन, जब विद्यालय प्रारंभ होती थी, there was a great bustle, तो काफ़ी शोरगुल होता था। Which could be heard out in the streets, जो गलियों तक सुनाई पड़ता था। क्या क्या चीज़ का, कौन कौन सा चीज़ का आवाज़ था? The opening and closing of desk, desk के खोलने और बंद करने की आवाज़ें। Lessons repeated in unison, lesson को एक ही सुर में, एक ही लय में रिपीट करने का आवाज़। Very loud with our hands over our ears to understand better, बहुत ऊँची आवाज़ें जिनको ठीक से समझने के लिए हमें कानों पर हाथ रखने पड़ते थे। And the teacher's great ruler rapping on the table, और टीचर की मेज पर छड़ी मारने की आवाज़ भी शामिल थी। But now it was all so still, लेकिन आज सब कुछ शांत था। I had counted on the commotion to get to my desk without being seen, but of course that day everything had to be as quiet as Sunday morning. मैं सोचता हुआ आ रहा था कि सबकी नज़रें बचाकर अर्थात चुपके से अपनी डेस्क तक पहुँच जाऊँगा, परंतु उस दिन हर जगह हर वस्तु पर रविवार सुबह जैसी खामोशी छाई हुई थी। Through the window I saw my classmates already in their places and M Hamel walking up and down with his terrible iron ruler under his arm. मैंने खिड़की से झांक कर देखा अपने सहपाठियों को जो पहले से ही अपने स्थान पर बैठे हुए थे तथा एम हैमेल बाह में अपनी छड़ी को दबाए हुए क्लास में इधर-उधर घूम रहे थे। I had to open the door and go in before everybody.
और मुझे दरवाज़ा खोलकर सभी के सामने जाना पड़ा। यू कैन इमेजिन, तुम कल्पना कर सकते हो, how I blushed and how frightened I was. तुम कल्पना कर सकते हो कि मैं कितना शर्मिंदा था और कितना डरा हुआ था। बट नथिंग हैपेंड, परंतु ऐसा कुछ नहीं हुआ। M Hamel saw me and said very kindly. M Hamel जी ने मुझे देखे और बड़ी विनम्रतापूर्वक बोले, go to your place quickly little Franz, कि लिटिल फ्रेंज जल्दी से अपने स्थान पर चले जाओ। We were beginning without you, हम लोग तो तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे। I jumped over the bench and sat down at my desk. मैंने मेज पर से छलांग लगाकर अपने स्थान पर बैठ गया। Not till then when I had got a little over my fright did I see that our teacher had on his beautiful green coat. और यहाँ कथाकार का कहना है कि जैसी मैंने अपने स्थान पर बैठ गया तब मैंने अपने डर पर थोड़ा काबू पाया। तो मैंने देखा कि हमारे टीचर ने अपना सुंदर हरे coat, his frilled shirt, his frilled shirt and the little black silk cap all embroidered that he never wore except on inspection and prize days. यानी अपना सुंदर हरे रंग का कोट पहने हुए थे, झालर वाली कमीज और पूरी कढ़ाई की हुई सिल्क की टोपी पहने हुए थे, जो कि इंस्पेक्शंस या प्राइज डेज के ही अवसर पर पहनते थे। Besides the whole school seemed so strange and solemn. इसके अलावे पूरा विद्यालय एकदम शांत और विचित्र लग रहा था। But the thing that surprised me most was to see on the back benches that were always empty, the village people sitting quietly like ourselves. परंतु सबसे अचंभित करने वाली चीज थी जो मैंने देखा वो यह थी कि पीछे की बेंच जो हमेशा खाली रहती थी, गांव के लोग हम विद्यार्थियों की तरह बैठे हुए थे। Old Hauser with his three cornered hat, the former postmaster and several others besides.
बूढ़े हॉजर अपनी त्रिकोणी टोपी लगाए हुए थे। भूतपूर्व मेयर, भूतपूर्व पोस्टमास्टर और कई अन्य लोग वहां उपस्थित थे। एवरीबडी लुक्ड सैड, सभी लोग उदास दिख रहे थे। And Hauser had brought an old primer, और हॉजर अपने साथ एक पुरानी प्राइमर बुक लाए थे। थम्ड एट द एजेज, जिसकी कोर जो है मुड़ा हुआ था। And he held it open on his knees with his great spectacles lying across the pages, जो उन्होंने खोलकर अपने घुटनों पर रखे हुए थे और उस खुले पन्नों पर उनका चश्मा भी रखा हुआ था। While I was wondering about it all, M. Hamel mounted his chair and in the same grave his gentle tone which he had used to me, said, My children, this is the last lesson I shall give you. जबकि मैं इसके बारे में सोच ही रहा था, M Hamel mounted his chair, उन्होंने अपने कुर्सी पर बैठ गए। And in the same grave and gentle tone which he had used to me, said, My children, this is the last lesson I shall give you. और अपने उसी गंभीर एवं प्यार भरे शब्दों में, जैसे कि उन्होंने इससे पहले भी मुझे संबोधित किया था, कहा, मेरे बच्चों, मेरे द्वारा पढ़ाए जाने वाला यह अंतिम पाठ होगा। The order has come from Berlin to teach only German in the school of Alsace and Lorraine. उन्होंने कहा कि बर्लिन से आदेश आया है कि अल्सेस और लॉरेन के स्कूल में केवल जर्मन भाषा ही पढ़ाई जाएगी। The new master comes tomorrow. अगले दिन नए शिक्षक आ जाएंगे। This is your last French lesson. यह आपका अंतिम फ्रेंच लेसन है। I want you to be very attentive. और मैं चाहता हूँ कि तुम लोग बहुत ध्यान देकर सुनो। What a thunderclap these words were to me. ये शब्द मेरे लिए थंडर क्लैप के समान था। ओह the wretches, that was what they had put up at the town hall. तो अब जाकर नरेटर को यह याद आता है कि टाउन हॉल पर लगाया गया आदेश क्या था। My last French lesson, why I hardly knew how to write.
अरे मेरा अंतिम फ्रेंच लेसन क्यों? अभी तो मैंने ठीक से लिखना भी नहीं सीखा था। I should never learn any more. अब मैं आगे कभी नहीं सीख पाऊंगा। I must stop there. मुझे यहीं रुकना होगा। ओह how sorry I was for not learning my lesson. ओह, आज मुझे अपने पाठों को न सीखने का कितना दुख था। फॉर सीकिंग बर्ड्स एग्स और going sliding on the Saar. अब कथाकार दुखी हो करके और अपना कारण को बताता है कि चिड़िए के अंडों ढूंढने या सार के झूले झूलने के कारण ही मैं अपने पाठों को नहीं लर्न कर सका। माय बुक्स, मेरी पुस्तकें, that had seemed such a nuisance a while ago. कथाकार यहाँ कहता है कि मेरी किताबें जो मुझे अभी थोड़ी देर पहले तक बकवास लग रही थी। So heavy to carry my grammar and my history of the saints were old friends now that I couldn't give up. So heavy to carry, ढोने में ले जाने में बहुत भारी लग रही थी। माय ग्रामर, मेरे व्याकरण, and my history of saints were old friends now. लेकिन अब ये मेरे ग्रामर, ये मेरे हिस्ट्री की जो भी किताबें हैं मेरे पुराने मित्र की तरह थे। That I couldn't give up, जिनको मैं अब छोड़ नहीं सकता था। And M Hamel too, the idea that he was going away, और एम हैमेल बहुत दूर जा रहे थे। That I should never see him again. और कथाकार को ऐसा रियलाइज होता है कि मैं उनको कभी नहीं देख पाऊंगा। Made me forget all about his ruler and how cranky he was. और ये सब बात मुझे यह भी भुला दिया कि वह कितने सनकी थे और उनके पास एक रूलर भी था। पुअर मैन, कथाकार जो है एम हैमेल को पुअर मैन कहकर एड्रेस करता है। बेचारे शिक्षक। It was in honour of this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes. अब कथाकार यह समझ चुका होता है कि आज इस अंतिम पाठ के सम्मान में ही उन्होंने अपने सबसे बढ़िया रविवारीय ड्रेस को पहने थे। And now I understood Why the old men of the village were sitting there in the back of the room. और अब मेरी समझ में यह भी आ चुका था कि गांव के बूढ़े लोग कमरे में पीछे क्यों बैठे हुए थे। It was because they were sorry to that they had not gone to school more. ये सब इसलिए था क्योंकि उन लोगों को अफसोस था कि वे ज़्यादा समय तक स्कूल में नहीं रह पाए थे। It was their way of thanking our master for his forty years of faithful service and of showing their respect for the country that was theirs no more. और यह उनका धन्यवाद देने का तरीका भी था हमारे उस अध्यापक के लिए जिसने अपने चालीस वर्षों तक ईमानदारी पूर्वक सेवा दी थी, और ये सम्मान उस देश के लिए भी था जो अब उनका नहीं रहा था। While I was thinking of all this, जबकि मैं ये सब सोच ही रहा था, I heard my name called, तो मुझे सुनाई पड़ा कि मेरा नाम पुकारा गया। It was my turn to recite, अब मेरी बारी थी सुनाने की। What would I not have given to be able to say that dreadful rule for the participle all through very loud and clear and without one mistake. मैं इस Participle के बारे में स्पष्ट और जोर से बिना किसी गलती के बताना चाहता था। But I got mixed up on the first words, लेकिन पहले ही वर्ड में मैंने मिक्स्ड अप कर गया, मतलब कंफ्यूज हो गया। एंड स्टूड देयर, और वहीं खड़ा रहा, holding on the my desk, अपने डेस्क को पकड़े हुए। माई हार्ट बीटिंग, मेरी हार्ट जो है, हृदय जो है वह धड़क रही थी। And not daring to look up, और मुझे ऊपर देखने की साहस नहीं हुआ। I heard M Hamel say to me, I won't scold you little French. मैंने सुना एम हैमेल जी मुझसे कहे, I won't scold you little French. उन्होंने क्या कहा कि मैं तुम्हें नहीं डांटूंगा little French, you must feel bad enough, क्योंकि तुम्हें पहले ही खराब लगा होगा। See how it is every day we have said to ourselves. देखो जरा क्या हुआ, हम लोग रोज अपने आप से कहते थे, वाह, I have plenty of time. क्या कहते थे कि हम लोगों के पास पर्याप्त समय है। I will learn it tomorrow, हम लोग इसे कल सीख लेंगे। And now you see where we have come out, और अब देखो हम लोग कहाँ पहुँच गए। Ah, that's the great trouble with Alsace. यहाँ पर एम हैमेल जो शिक्षक होते हैं वह बोलते हैं कि अल्सेस का सबसे बड़ा दुर्भाग्य यही है। क्या दुर्भाग्य है, क्या ट्रबल है? तो she puts off learning till tomorrow, कि कोई भी चीज़ अगले दिन के लिए छोड़ देते हैं कि अगले दिन हम लोग उसे सीख लेंगे। Now those fellows out there will have the right to say to you, और अब उन लोगों को अधिकार हो जाएगा और तुमसे कहेगा, how is it you pretend to be Frenchman and yet you can neither speak nor write your own language. उन लोग क्या कहेगा, ये कैसे लोग हैं जो अपने फ्रांसीसी भाषा को न लिखने जानते हैं और न पढ़ने जानते हैं। But you are not the worst poor little French. लेकिन शिक्षक यहाँ पर कहते हैं कि लेकिन लिटिल फ्रेंच तुम ही सबसे खराब नहीं हो। We have all a great deal to reproach our self with. अरे हमारे पास भी अपने आप को डांटने का पर्याप्त कारण है। आगे बोलते हैं, your parents were not anxious enough to have you learn. और तुम्हारे माता-पिता भी तुम्हें पढ़ाने की जरा सा चिंता नहीं करते थे। They prefer to put you to work on a farm और एट द मिल्स. और तुम्हारे माता-पिता तुम्हें फार्म या कारखाने में काम के लिए भेजने के लिए ज़्यादा प्रेफर करते थे, अर्थात महत्व देते थे। तो उनका भी यहाँ दोष है। So as to have a little more money. तुम्हारे माता-पिता क्या चाहते थे कि तुम अगर काम करोगे तो कुछ पैसा कमा सकते हो। And I, I been to blame also. और यहाँ पर एम हैमिल जो हैं वह बोलते हैं कि और दोष मेरा भी है। मेरा दोष क्या है, तो ये भी यहाँ पर देखिए बताया गया है। Have I not often sent you to water my flowers instead of learning your lessons. कह रहा है कि मैं तुम्हें लेसन पढ़ाने के बजाय अपने पौधों में पानी देने के लिए नहीं भेज देता था, तो यह मेरा भी दोष है। और बोले हैं, कि and when I wanted to go fishing did I not just give you a holiday. और जब मैं मछली पकड़ना चाहता था तो उस दिन क्या तुम्हें छुट्टी नहीं दे देता था? तो ये भी मेरा दोष है। Then from one thing to another M Hamel went on to talk of the French language, saying that it was the most beautiful language in the world. तब एक के बाद एक एम हैमेल जी फ्रांसीसी भाषा के बारे में बताते चले गए। उन्होंने बताया कि यह भाषा पूरे संसार का सबसे सुंदर भाषा है। The clearest, the most logical, that we must guard it among us and never forget it. और उन्होंने कहा कि यह एकदम क्लियरेस्ट है और मोस्ट लॉजिकल भी है। और ये आगे बताते हैं कि that we must guard it among us and never forget it. और यह भी बताए कि हमें इस भाषा की रक्षा करनी चाहिए और इसे कभी भूलना नहीं चाहिए। बिकॉज क्योंकि when a people are enslave, जब कोई व्यक्ति अगर इंस्लेव हो जाता है, गुलाम हो जाता है, as long as they hold fast to their language it is as if they had the key to their prison. और यदि वे लोग यदि वे लोग अपनी भाषा को अपने पास रखते हैं तो समझ लो कि जेल का चाबी तुम्हारे पास है। Then he opened a grammar and read us our lesson. और तब उन्होंने ग्रामर को खोला और पाठ पढ़ाना शुरू किया। I was amazed to see how well I understood it. मुझे आश्चर्य हुआ कि मैं कितने अच्छे ढंग से समझ रहा था। All he said seemed so easy, so easy. I think too that I had never listened so carefully. और उन्होंने जो कुछ भी कहा कितना आसान लग रहा था। I think too to that I had never listened so carefully and that he had never explained everything with so much patience. मैंने यह भी सोचा कि मैं इतने धैर्यपूर्वक पहले कभी नहीं सुना था और यह भी कि उन्होंने इतने धैर्यपूर्वक कभी नहीं समझाया था। It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew before going away and to put it all into our heads at one stroke. कथाकार यहाँ ऐसा रियलाइज किया है कि ऐसा प्रतीत होता था मानो जाने से पहले वह अपना सारा ज्ञान हमें दे देना चाहते थे। अर्थात एक ही बार में हमारे हेड में सारा ज्ञान को भर देना चाहते थे। ऐसा कथाकार यहाँ पर रियलाइज करता है। After the grammar we had a lesson in writing. अब ग्रामर के बाद हम लोगों को लिखने की बारी आई। दैट डे, उस दिन, M Hamel had new copies for us. उस दिन एम हैमेल जो है सारे विद्यार्थियों के लिए नए कॉपी लेकर के आए थे। Written in a beautiful round hand, France Alsace, France Alsace. They looked like little flags floating everywhere in the school rooms. और वे ऐसे लग रहे थे जैसे कि छोटे-छोटे झंडे हो जो कि पूरे क्लासरूम में फ्लोटिंग कर रहा हो, मतलब उड़ रहा हो। Hung from the rod at the top of the our desk. और हमारी डेस्कों के ऊपर एक रड में बंधे हुए थे, ऐसा प्रतीत हो रहा था। You ought to have seen how everyone set to the work. शायद आपने देखा होता कि सारे लोग अपने अपने वर्क में लगे थे। And how quiet it was, एकदम पूरी तरह से शांति थी। The only sound was the scratching of the pens over the paper. सिर्फ एक ही चीज़ का साउंड आ रहा था और वह क्या चीज़ का आ रहा था? पेपर पर कलम की चलने की आवाज़ आ रहा था। Once some beetles flew in, कुछ कीड़े जो है वह उड़ करके क्लास के अंदर आ जाते हैं। But nobody paid any attention to them, लेकिन किसी का ध्यान वहाँ नहीं गया। Not even the littlest ones, और उसमें जो छोटे-छोटे बच्चे भी थे उनका भी ध्यान वहाँ नहीं गया। Who worked right on the tracing their fish hooks, वे भी जो है फिश हुक को ट्रेसिंग कर रहे थे। As if that was French too, मानो जैसे वो भी फ्रांसीसी हो। On the roof the pigeons cooked very low and I thought to myself, और छत पर कुछ कबूतर जो हैं गुटरगू गुटरगू कर रहे थे। And I thought to myself, और मैंने स्वयं से सोचा, will they make them sing in German even the pigeons, क्या वे लोग कबूतरों को भी जर्मन सिखाएँगे? ऐसा यहाँ पर नरेटर का फीलिंग है।
आगे देखिए, Whenever I looked up from my writing I saw M Hamel sitting motionless in his chair and gazing first at one thing then at another as if he wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room. अब यहाँ पर नरेटर का कहना है कि लिखते समय जब मैंने अपना सिर को उठाया तो देखा कि एम हैमेल अपनी कुर्सी पर गतिहीन होकर बैठे हुए हैं और उस क्लासरूम के हर वस्तु को, हर एक वस्तु को एकदम गेजिंग कर रहे हैं, यानी टुकुर टुकुर देख रहे हैं, मानो वे इस कमरे का हर वस्तु को अपने मन में बसा लेना चाहते हैं। Fancy for forty years he had been there in the same place with his garden outside the window and his class in front of him. यहाँ कहा जा रहा है कि वह इस स्थान पर चालीस वर्षों से थे और चालीस वर्षों से उनकी खिड़की के सामने वैसा ही गार्डन था, वैसा ही बगीचा था और उनके सामने वैसा ही क्लास थी। Just like that, only the desks and benches had been worn smooth. सिर्फ एक ही चीज परिवर्तन हुआ था और वह क्या हुआ था कि केवल डेस्क और बेंच इस्तेमाल होते होते चिकनी हो गई थी। The walnut trees in the garden were taller and the hopvine that he had planted himself twined about the windows to the roof. बगीचे में लगे अखरोट के पेड़ लंबे हो चुके थे और स्वयं उनके द्वारा अर्थात एम हैमेल के द्वारा लगाई गई हॉपवाइन की लता खिड़कियों से लिपटती हुई छत तक पहुंच गई थी। How it must have broken his heart to leave it all, poor man, to hear his sister moving about in the room above, packing their trunks, for they must leave the country next day. कथाकार का कहना है, poor man to hear his sister moving about in the room above, packing their trunks. यहाँ पर नरेटर का फीलिंग है, बेचारे सर जी वे जब यह सुनेंगे कि उनकी बहन इधर उधर मूविंग कर रही है सामान पैक करने में, तो उन्हें बहुत दुख होगा। For they must leave the country next day, क्योंकि अगले दिन ही उन्हें उस देश को छोड़ना था।
But he had the courage to hear every lesson to the very last. लेकिन उनके पास प्रत्येक लेसन को अंत तक सुनने का साहस था। आफ्टर द राइटिंग, राइटिंग के बाद we had a lesson in history. अब हम लोगों को लेसन, हिस्ट्री का लेसन शुरू हुआ। And then the babies chanted their ba baby bo boo down there at the back of the room. Old Hauser had put on his spectacles and holding his primer in both hands spelled the letters with them. यहाँ पर क्या बताया गया? यहाँ पर यह बताया गया कि जब इतिहास शुरू हुआ तो बच्चों ने अपना बाबे बीबू गाया और कमरे पीछे बैठे हुए बूढ़े हौजर ने भी अपना चश्मा पहन लिए और हाथ में प्राइमर बुक को लिए वर्णमाला को दोहराए। यू कुड सी दैट, तुम देख सकते थे कि ही टू वाज क्राइंग, कि वो अभी रो रहे थे। His voice tremble with emotion, emotion में उनकी, उनकी आवाज़ जो है वह ट्रेम्बल कर रही थी, कांप रही थी। And it was so funny to hear him that we all wanted to laugh and cry. और उनकी आवाज़ सुन करके हमें थोड़ा मजाकिया लग रहा था कि we all wanted to laugh and cry, कि हम लोग हंसना भी चाहते थे और रोना भी चाहते थे। Ah how well I remember it that last lesson. ओह मुझे वह कितनी अच्छी तरह से याद है वह अंतिम lesson. All at once the church clock struck twelve. तभी चर्च के घड़ी में बारह बज गए। Then the Angelus at the same moment the trumpets of the Prussians returning from drill sounded under our windows. तब एंजलस का प्रार्थना हुआ एंड द सेम मोमेंट और उसी क्षण the trum trumpets of the Prussian, और प्रशियन लोग जो है से ट्रम्पेट्स मतलब एक तरह का तुरही बाजा होता है, उन्होंने बजाया। रिटर्निंग फ्रॉम ड्रिल माने ड्रिल से वापस आते समय साउंडेड अंडर आवर विंडोज, और उसका साउंड जो है विंडो से खिड़की से अंदर आ रही थी। M Hamel stood up, M Hamel खड़े हो गए, वेरी पेल, और वे बहुत पीले लग रहे थे। इन हिज चेयर, अपने कुर्सी पर। I never saw him look so tall, मैंने इतना लंबा उन्हें कभी नहीं देखा था।
My friends said he, उन्होंने कहा मेरे दोस्तों, I I but something choked him, मतलब मैं मैं बोलते बोलते उनका गला जो है वह रुंध गया। He, he could not go on, और वह आगे कुछ नहीं बोल सके। Then he turn to the black board, तब उन्होंने ब्लैक बोर्ड की ओर मुड़ा। Took a piece of chalk, और एक चौक का टुकड़ा लिए। And bearing on with all his might he wrote as large as could, और अपने पूरे साहस को दिखाते हुए जितना लार्ज हो सका, जितना बड़ा हो सका, उन्होंने लिखा विव ला फ्रांस, यानी फ्रांस अमर रहे। Then he stopped and leaned his head against the wall and without a word he made a gesture to us with his hand. यहाँ कहा जा रहा है कि फिर वह रुक गए और दीवार पर अपना सिर झुका लिए और बिना कुछ कहे उन्होंने हमें हाथ से इशारा किए। क्या इशारा किए? School is dismissed, you may go. School समाप्त हुआ, आप लोग जा सकते हैं। तो दोस्तों यही था कहानी। आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.